रिया का सच से सामना। जी हां, आज पहली बार सुशांत केस में सीबीआई रिया से पूछताछ कर रही है और उम्मीद है कि सीबीआई के सवालों से सुशांत केस का सच सामने आ जाएगा। News18 के पास सीबीआई के उन सभी सवालों की पूरी लिस्ट मौजूद है जो इस वक्त रिया से पूछे जा रहे हैं। आपको बता दें, रिया से करीब तीन घंटे से सीबीआई की पूछताछ की जा रही है और मुंबई में डीआरडीओ के गेस्ट हाउस में रिया से पूछताछ हो रही है। News18 के पास सीबीआई के उन सभी सवालों की पूरी लिस्ट मौजूद है जो इस वक्त रिया से पूछे जा रहे हैं। रिया से इस वक्त मुंबई में डीआरडीओ के गेस्ट हाउस में पूछताछ हो रही है और वो तमाम सवाल हमारे पास मौजूद है जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि आखिर कौन कौन से सवाल रिया के सामने रखे जा रहे हैं। सुशांत केस में रिया से सीबीआई की पूछताछ लगातार चल रही है और जो सवाल सीबीआई रख रही है Rhea Chakraborty के सामने, क्योंकि रिया से आज पहली बार पूछताछ हो रही है और सीबीआई की वो सवाल एक्सक्लूसिव News18 India के पास है। वो तमाम सवाल जो लिस्ट बनाई गई है जिनमें रिया से क्या क्या पूछा जा रहा है वो एक एक कर हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि News18 India के पास एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव वो लिस्ट मौजूद है जिसमें Rhea Chakraborty से पूछे जाने वाले सवाल मौजूद हैं। Rhea Chakraborty से क्या क्या पूछा जा रहा है आइए वो आपको बताते हैं। सुशांत के साथ रिश्ते कैसे हैं, ये सवाल उससे पूछा जा रहा है Rhea Chakraborty से। और साथ ही विदेश यात्रा और बीमारी पर सीबीआई के सवालों की लंबी लिस्ट है। News18 के पास सीबीआई के सवालों की वो पूरी लिस्ट मौजूद है। सुशांत के साथ रिश्तों के बारे में सीबीआई सवाल कर रही है। ये वो सवाल भी एक एक कर आपको दिखा देते हैं कि आखिर कौन-कौन से सवाल Rhea Chakraborty के सामने रखे जा रहे हैं सीबीआई की तरफ से। सबसे पहला जो सवाल पूछा जा रहा है वो ये कि सुशांत से पहली बार Rhea Chakraborty आप कब मिली, ये सवाल सीबीआई पूछ रही है। दूसरा सवाल क्या है? दूसरा सवाल ये कि सुशांत आपके करीब कब आए। आइए तीसरा सवाल भी आपको बताते हैं। तीसरा सवाल ये कि सुशांत के घर रहने के लिए आप कब गई। वहीं सीबीआई के विदेश यात्रा पर भी कई सवाल हैं और इन सवालों के तहत सीबीआई क्या पूछ रही है। सबसे पहला सवाल विदेश यात्रा पर यह, सुशांत के साथ यूरोप जाने का प्लान किसने बनाया। दूसरा सवाल, दूसरा सवाल ये, यूरोप यात्रा में भाई को भी अपने साथ क्यों लिया। तीसरा सवाल विदेश यात्रा पर यह कि विदेश यात्रा में होटल में क्या हुआ। चौथा सवाल, अचानक होटल क्यों छोड़ दिया आपने। पांचवा सवाल क्या है वो भी आपको बता दे। पांचवा सवाल ये कि क्या कोई पेंटिंग देखकर सुशांत डर गए थे। छठा सवाल, अचानक यात्रा रद्द करके वापस लौटने का फैसला क्यों। तो ये सभी सवाल जो News18 India के पास एक्सक्लूसिव मौजूद है, ये वो लिस्ट है जो सीबीआई की तरफ से रखी जा रही है Rhea Chakraborty के सामने। आपको बता दें सीबीआई रिया से सुशांत की बीमारी पर भी सवाल कर रही है और सवाल क्या है वो भी आपको बता दें। सवाल नंबर एक, सुशांत कब बीमार हुए।
कितने डॉक्टरों ने सुशांत को देखा, यह सवाल भी सीबीआई ने Rhea Chakraborty के सामने रखा है। सवाल नंबर तीन आइए आपको बताते हैं, जिन डॉक्टरों ने सुशांत को देखा उनके नाम बताइए। चौथा सवाल, तुमको कैसे पता चला कि सुशांत डिप्रेशन में है? पांचवा सवाल, सुशांत को कौन सी दवाइयां दी जाती थी, यह सवाल भी सीबीआई रख रही है Rhea Chakraborty के सामने। और इसके अलावा छठा सवाल क्या है वो भी आपको बता दें। छठे सवाल के तहत यह पूछा जा रहा है कि आठ जून को आ, ऐसा क्या हुआ था कि तुमने घर छोड़ा। सातवां सवाल, घर छोड़ने के बाद तुमने सुशांत से संपर्क किया। और आठवां सवाल, घर छोड़ने के बाद सुशांत ने तुमसे संपर्क किया। नौवां सवाल ये, सुशांत के सुसाइड की जानकारी आखिर कैसे मिली? तो ये तमाम सवाल हैं जो सीबीआई रख रही है Rhea Chakraborty के सामने और उनका जवाब एक एक कर पूरी तरीके से लिया जाएगा। इस सब के बीच आपको यह भी बता दें कि सुशांत केस में सीबीआई की Rhea Chakraborty से अभी भी लगातार पूछताछ चल रही है, जबकि सीबीआई की जो टीम है वो सिद्धार्थ पिठानी को अपने साथ कहीं लेकर गई है। सुशांत मामले में पिठानी से सीबीआई की सुबह से ही लगातार पूछताछ हो रही है। आपको बता दें इसके बाद वो सिद्धार्थ पिठानी को अपने साथ ले गई। सिद्धार्थ पिठानी Sushant Singh Rajput के दोस्त हैं। आठवां दिन, आठवां दिन और लगातार सिद्धार्थ पिठानी से पूछताछ। जब से इन्वेस्टिगेशन शुरू की है सीबीआई ने, लगातार सिद्धार्थ पिठानी से पूछताछ चल रही है। हर एक दिन सिद्धार्थ पिठानी से तमाम सवालों के जवाब मांगे गए हैं, क्योंकि यह माना जा रहा था कि सिद्धार्थ पिठानी जो बता रहे हैं और जो बाकी लोगों से पता चल रहा है उसमें विरोधाभास है और यही वजह है कि लगातार सिद्धार्थ पिठानी से पूछताछ की जा रही है, क्योंकि घटना वाले दिन सिद्धार्थ पिठानी वहां पर मौजूद थे। फंदे से शव को उतारने का दावा उन्हीं की तरफ से किया गया था और यही वजह है कि सिद्धार्थ पिठानी से पूछताछ। लेकिन फिलहाल ये जानकारी कि डीआरडीओ दफ्तर में उनसे पूछताछ की गई थी और पूछताछ के बाद टीम उनको कहीं पर लेकर गई है। इस बीच आपको एक और जानकारी देते News18 ने एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में Rhea Chakraborty से हर उस सवाल का जवाब मांगा है जिनके आधार पर रिया के ऊपर शक और गहराता जा रहा है। News18 ने रिया से यह भी पूछा कि क्या हिंदी सिनेमा में फैले भाई भतीजावाद और बॉलीवुड माफिया गैंग ने प्लानिंग करके सुशांत राजपूत का शिकार बनाया। इसके जवाब में रिया ने कुछ चौंकाने वाले जवाब दिए। रिया ने कहा कि मीटू कैंपेन में भी संजना सांघी का इस्तेमाल किया गया और इसके पीछे कुछ लोगों की साठगांठ हो सकती है। जल्दी से सुनिए क्या कहा Rhea Chakraborty ने।
News18 के कटघरे में रिया। News18 के रिया से हर मुद्दे पर सवाल। रिया की लव स्टोरी का एक अनसुना एंगल।
Rhea Chakraborty कोई डेढ़ साल से ज्यादा वक्त से Sushant Singh Rajput के साथ रह रही थी। 14 जून को सुशांत की मौत एक रहस्य बन गई और इस रहस्यमयी मौत की कहानी में आरोपों के घेरे में घिर गई Rhea Chakraborty. Rhea Chakraborty पर सुशांत के परिवार ने आरोप लगाए कि रिया ने सुशांत को ड्रग्स दिए, उनके पैसों का इस्तेमाल किया और मूवी माफिया के साथ मिलकर सुशांत को मार डाला। लेकिन जब Rhea Chakraborty से News18 ने एक-एक मुद्दे पर और उनकी प्रेम कहानी पर सवाल पूछे तो रिया ने इस रहस्यमय कहानी में कुछ और किरदार जोड़ दिए। अब तक Rhea Chakraborty और सुशांत के रिश्ते के बारे में जानकारी थी कि दोनों की मुलाकात एक फिल्म के सेट पर हुई थी, लेकिन रिया के मुताबिक उन दोनों की मुलाकात कराई थी रोहिणी अय्यर ने और रोहिणी इस रिश्ते से खुश नहीं थी। रिया का आरोप है कि सुशांत की दोस्त रोहिणी भी उनके साथ विश्वासघात कर रही थी, जिससे सुशांत बेहद परेशान थे।
और सुशांत को अक्सर लगता था कि उनकी फ्रेंड जिन्होंने हमें मिलाया है रोहिणी अय्यर, और मिला, मिलाया था as two people she was very fond of, वो हमारे she suddenly became very aloof अपने आप हम दोनों से। उन्होंने मुझे भी एक अजीब सा मैसेज भेजा था। uh, उसके बाद उन्हें, uh, उनके साथ भी हॉट एंड कोल्ड रहती थी, कभी ब्लॉक करती थी, कभी कुछ बोलती थी। सुशांत फेल्ट that वो जो भी उनसे शेयर करता था वो ब्लाइंड आर्टिकल्स में आ जाता था।
रिया के मुताबिक यही वो रोहिणी अय्यर हैं जिन्होंने सुशांत और उनकी मुलाकात कराई थी। अब सवाल ये कि रोहिणी आखिर है कौन? रोहिणी अय्यर Sushant Singh Rajput की पूर्व मैनेजर थी। रोहिणी ही सुशांत की पीआर टीम यानी उनका प्रमोशन का काम संभालती थी। सुशांत और रोहिणी के बीच गहरी दोस्ती भी थी। रोहिणी ने अपने करियर की शुरुआत फिल्म पत्रकार के तौर पर की थी। बाद में उन्होंने रेन ड्रॉप मीडिया नाम से एक कंपनी बनाई। बताया जाता है कि रोहिणी के सिनेमा जगत में बड़े लोगों से दोस्ती है। इन्हीं रोहिणी पर रिया ने आरोप लगाया है कि संजना सांघी और रोहिणी अय्यर का मूवी माफिया गैंग ने इस्तेमाल किया और सुशांत इस बात से बेहद परेशान थे।
और ये एक सॉर्ट ऑफ अ नेक्सस है, जिसमें संजना सांघवी को यूज किया गया है बाय सम लार्जर प्लान। उनके खुद के इंटरव्यूज जो पब्लिक डोमेन में है, Sushant has always said that ये प्लान किया गया है to malign me, to ruin my reputation.
सुशांत की मौत के बाद ये पहली बार है जब रिया से किसी चैनल ने इतने तीखे और बेबाक सवाल पूछे हैं। रिया भले ही इन सवालों के जवाब में अपना बचाव करें और कई मुद्दों को सुशांत के डिप्रेशन के लिए जिम्मेदार ठहराएँ, लेकिन सुशांत के परिवार का आरोप वही है। सुशांत की बहन श्वेता सिंह कीर्ति ने ट्विटर पर लिखा है,
काश भाई कभी रिया से ना मिलता। किसी को धोखे से ड्रग्स देना और उसे ये कहकर मनोरोग विशेषज्ञ के पास ले जाना कि आप बीमार हो, ये हद दर्जे की चालाकी है। इसके बाद नेशनल मीडिया में तुम मेरे भाई की छवि पर कलंक लगा रही हो, तुम्हारी आत्मा को कैसे मुक्ति मिलेगी?
सुशांत का परिवार कई दिन से रिया की गिरफ्तारी की मांग कर रहा है। रिया भले ही अपने बारे में जो सफाई दें, लेकिन फिलहाल इस केस में मुख्य आरोपी रिया ही हैं। सीबीआई सुशांत के स्टाफ और करीबियों से पूछताछ कर रही है और ड्रग्स केस में एनसीबी की जांच के फंदे में रिया घिरती जा रही हैं।
और इस बीच एक बड़ी खबर मिल रही है सुशांत सिंह केस की सीबीआई जांच के बीच सुशांत के परिवार वालों से बड़ी मुलाकात केंद्रीय मंत्री रामदास आठवले ने की है। रामदास आठवले ने फरीदाबाद में सुशांत के परिवार वालों से मुलाकात की। सुशांत के पिता और बहन से मुलाकात के बाद आठवले ने बताया कि उन्होंने सीबीआई जांच की मांग की थी और वो जांच से संतुष्ट हैं। आठवले ने आशंका जताई कि सुशांत ने आत्महत्या नहीं की होगी बल्कि उनकी हत्या की गई होगी। तो रामदास आठवले जो कि केंद्रीय मंत्री हैं, उन्होंने सुशांत के परिवार वालों से मुलाकात की और कहा क्या, आइए सुनवाते हैं आपको।
Rhea Chakraborty और जो भी लोग उसमें है तो वो सबकी इंक्वायरी करने की जिम्मेदारी CBI की है। और उसमें CBI को जिसका जिसका डाउट है, उनके कौन मित्र थे, उनके कौन दुश्मन थे और इसके पीछे क्या राज हो सकता है, क्योंकि कोई भी इतना बड़ा कलाकार जिसका नाम बहुत बड़ा हो गया था, जो बहुत बड़ा सुंदर दिखने के लिए था, वो बिहार का रहने वाला था और मुंबई में आकर उन्होंने अपनी इमेज बनाई थी, तो ऐसा कोई एक्टर एकदम आत्महत्या कर सकता है, ऐसा तो नहीं है।
एक और अहम खबर आपको बता दें, सुशांत केस में सीबीआई जांच के बीच Rhea Chakraborty के मीडिया में इंटरव्यू देने पर बीजेपी सांसद मनोज तिवारी ने निशाना साधा। मनोज तिवारी के मुताबिक जांच का रिश्ता अपराधियों तक पहुंच रहा है और रिया मीडिया के जरिए सहानुभूति बटोरने की कोशिश कर रही हैं। तो ये मनोज तिवारी की तरफ से कहा गया इस पूरे मामले पर। उन्होंने कहा है कि जो जांच का रिश्ता है वो अपराधियों तक पहुंच रहा है और रिया मीडिया के जरिए सहानुभूति बटोरने की कोशिश कर रही है। आइए सुनवाते हैं आपको मनोज तिवारी ने क्या कहा।
हमारे साथ बात करने के लिए मनोज तिवारी जी हैं, बीजेपी सांसद। सर, Rhea Chakraborty का कहना है कि उन्होंने कभी नशा नहीं किया और इस मामले की जो जांच चल रही है, सच्चाई एजेंसियां उसकी सच्चाई जरूर सामने लाएंगी।
कि मेरा मानना है कि अपराधी कभी भी थोड़ी कहेगा कि हमने अपराध किया है। अभी सीबीआई इंक्वायरी हो रही है और जांच का जो रास्ता है वो अपराधियों तक पहुंच रहा है। मैं समझता हूं इस समय एक नई स्ट्रेटजी पे काम कर रही है वो लड़की। CBI इसमें अपना निष्पक्ष काम कर रही है और इसमें सब जितने सत्य तक पहुंचने का काम करेगी।
Rhea hit.